आज के इस वीडियो में सीखेंगे ABC कार्ड कैसे बनाए ABC कार्ड क्या होता है किनको बनाना चाहिए और कैसे बनता ही पोड़ी प्रकिरिया हम आपको आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं सबसे पहले जानते हैं ABC कार्ड क्या होता है ABC कार्ड स्टूडेंट के लिए होता है अगर आप स्टूडेंट है और रेगुलर मूड में कोई भी कोर्स करना चाहिए चाहिए गर्जिवेशन करना चाहिए पीजी वेगर है कोई भी कोर्स आप करना चाहिए वह भी रेगुलर ABC Card वही ABC Card बनाने की परकेरिया हम आपको बताने वाले हैं क्योंकि आप जो आप ABC Card बनाएंगे तब ही आपका admission होने वाला है ABC Card यानि कि क्या होता है ये भी हम जानेंगी ABC Card मतलब Academy Bank of Credit ABC का फुल पुरम होता है Academic Bank of Credit मतलब माल लेजिए अगर आपने admission लिया है कहीं पर कहीं पर आपने admission लिया है किसी भी course में उस समय आपसे ABC Card मांगा जाएगा तो आप जो course कर रहे हैं उस course को आपके ABC Card से link कर दिया जाएगा और उस card के मतलब से government या आप जान सकते हैं कि आप अभी कौन-कौन से course में नमंकित है मतलब माल लेजिए अगर आप एक से जाधी course कर रहे हैं और दोनों जगह आपका admission हो चुका है और आपका course हो रहा है तो उस ABC Card के मतलब से government जान सकते हैं या आप जान सकते हैं कि आप कौन से course में enroll है मतलब आपका जो education की detail है वह history है वह आपका ABC Card बताएगा यानि कि ABC Card आपका यह बताएगा कि आप अभी कौन सा college से कौन सा course कर रहे हैं क्योंकि अब जो आप पढ़ाई करेंगे वह सारी detail आपके ABC Card से link कर दिया जाएगा मतलब नौर्मल सी भासे में बात कर लें जो भी सिक्षा में आपको जो भी course करेंगे वह सारे course का data और detail आपका ABC Card में रहेगा तो चलिए ABC Card admission के समय आप महत्पुन document में से एक document है जो आपको देना अनिवार्ज होता है तो समझ के ABC Card क्या है और ABC Card कैसे काम कर सा है और ABC Card आपको admission के वक्त एक महत्पुन document की रूप में काम आएगा तो चलिए ABC Card बिल्कुल फिरे में बनाने के लिए आपको Google पर चले जाने किसी ब्राउजर में और यहां भी search box में आपको search कर देना डीजी लोकर जैसा कि आप देख पार है हमने यहां पर डीजी लोकर सर्च किया और यहां पहली वेबसाइट आ चुके www.dglokr.gov.in सिंपली से इस वेबसाइट को open करेंगे आप इस step को इस तरीका को अपनी system के अलावा मोबाइल में फॉलो करेंगे तो same पर किरिया अगर आप डीजी लोकर पहले कभी account बनाया है तो आप साइन इन करके account को login कर लेंगी अगर डीजी लोकर एकाउन पहली बारा है तो पहला आपको एक account बनाना होगा अगर आप इन account बना लिया तो login करेंगे account कभी नहीं बनाया तो आपको sign up पर click करना है चले हम आपको एक नया account बना के भी दिखाएंगे जिसके लिए यहाँ पर sign up पर click करेंगे जिसके इसके student है student के नाम से account बनाना है जितने भी लोगों का आप ABC कार्ड बनाएंगे सभी के नाम से अलग-अलग account बनाना होगा तो एक account से आप सभी का नहीं download कर पाएंगे जितने account उतने बनाना होगा उसके ही account से उसका card download कर सकते हैं चली यहाँ पर student का फूल नाम डालेंगे जो उनके आधार काट पर यहाँ पर डेट बड़ सेलेट करेंगे जो उनके आधार काट पर वही सेम डेट बड़ आपको यहाँ पर फिलप कर दे रहा है उसको अधिन का जेनरल सेलेट बटन पर क्लिक किजिए जैसे अब साड़ी detail डालेंगे और साड़ी detail डालने के बाद submit करेंगे तो यहाँ पर आपके मुआल पर OTP बेज दिया जाता है उस OTP को आप यहाँ पर enter करेंगे कौन से मुआल पर OTP बेजा गया उसके अंतिम का चारक्षर आपको यहाँ पर सो करे करेंगे जैसे हम यहाँ पर submit करेंगे तो यहाँ पर कह रहा है कि आधार नंबर एंटर कीजिए यहाँ पर student का आधार नंबर एंटर करेंगे और आधार नंबर एंटर करेंगे आधार कार्ड में आपके आधार कार्ड के साथ आपको मुआल नंबर लिंक होना जरूरी है इस बटन में किलिक करेंगे आपके आदार गड़ के साथ जो भी नमबर लिंक है उस पर एक OTP चले जगए उस OTP को आप इस बॉक्स में एंटर करेंगे तो हमने यहां पर OTP एंटर कर दwe件事情 ट्पर कर्वेंग समेट वटन करेंगे तो यहां पर देखिए सम्मिट वटन पर क्लिक कर दिया जैसे हमने सम्मिट वटन क्लिक क्या तो यहां पर देख सकते हैं अमारा account बन चुका है बनकर login भी हो चुका है यहाँ पे ABC card के बारे हम बता रहा है कि बना सकते हैं इसे हम फिलाल close करेंगे और यहां पर कहरा है कि एक username रखेंगे आप account बना है तो अपने account कहें username करेंगे जो भी यूजर नेम आप रखना चाहिए वह रख सकते हैं यहां पर हम यूजर नेम रखेंगे और समीट करेंगे जो भी यूजर नेम आप रखना चाहिए यहां पर रख सकते हैं जैसे हमने यूजरनेम रखके समीट किया तो यूजरनेम विल बी सेट टू इतना आपका यूजरनेव उसके बाद यहां पर बटन है जेकर पहले यहां जीफ इससे डॉकुमेंट को सासी कि डॉकमेंट माणाना हुआ जी पहले हम सर्च करेंगे जब एक बाग है तो वह वारं जाओ व Потому ज्चुमेट के साथ झालिंक यहां डॉकमें reactुंछ को मेंस देख सकते हैं चैनलोड कर सकते हैं जीने यह मैं डोकुमेंट इसु करना होगा। जिसके लिए हम यहाँ पर सर्च डॉकॉमेंट पर क्लिक करेंगे। आप देखेंगे यहां पर उसके बाद आपको यहां भी बहुत सार्य सर्विस आ जिंगे ज्सीके एग्ज सिसटे अ ग último सर्विस लेना चाहते तो यहां भी आप देख सकते हैं सभी स्टेट है उसके नीचे आएंगी एजूकासे डिलेटेड को भी सर्विस को यूज करना चाहती वह कर सकतें your company house है में बहुत सारे सर्च करना चाहिए वह से मुझी सर्च करना है इस सर्च बॉक्स में लिखेंगा यही आपार आईडी, यही आपार आईडी, एबीसी कार्ड ही होता है, तो इसपे हमें किलिक करेंगे, जिसे में इसके किलिक करेंगे, हमारा नाम, डेट अब बर्द, आजाएगा, जो आधार करेंगे, उसके वाद सबसे पहले यहाँ पूछ रहा है, यहाँ अगर आपका या Registration Number दे सकते हैं, New Enrollment कर सकते हैं, या New Admissions कर सकते हैं मतलब कह रहा है कि अगर आपका admission कहीं हो गया है तो इसकी detail है तो इस detail के साथ आप आप ID Card यानि ABC Card बना सकते हैं नन पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां पर आपको सबसे पहले ID Type है इस पर क्लिक कर दिया हमेने उसके बाद आपको कुछ नहीं फिलप करना अगर आप यहां पर ID Type में कोई सी सेलेट करते हैं तो उसकी detail फियर जैसे हम रॉल नमर सेलेट करेंगे यहां पर करेंगे तो यहां पर कहेंगा रॉल नमर एंटर करना है ठीक है और यह सारी चीज आपको स्टूडेंट टाइप वगरे डालना होगा तो चलिए मुझे मेरे पास नहीं है तो हम यहां पर करेंगे फैसा निमास को स्कुमिव पिर्व करेंगे पर सब्सक्राइब दोत्थान के अगरे यहां यहां पर डाटा सम्मीट करेंगे पर में इस हुख करेंग उस लिए को इस पर यह एक तक हैंड़ी इसो कर रखे हैं, इसेकी हो सभी डॉकुमेट यहाँ पे इसो करेंगे, जैसी को आप देख सकते हैं, हम्ने आदार काarड, Shark лучше, Master Rif frequentатив Löchers को भी और तो जैसे कि यहां पर आपार आडी कार्ड इससे हम डाउनलोड करनेंगे, यहां पर डाउनलोड आइकन सिंप्ली इस पर किलिक करेंगे, और यहां पर पी पीडियाप का उप्शन इस पीडियाप पर किलिक करेंगे, जैसे हम इस पीडियाप पर किलिक करेंगे, आप इस पीड अगर आपको कहीं ABC card मांगें, तो आप इस ABC card को दे कर अपना admission करवा सकते हैं. तो इस तरह आप ABC card को यूज कर सकते हैं, और ABC card के साथ अगर regular से आप कोई course कर रहे हैं, तो आपका ABC card मानने होगा. अगर आप regular से नहीं कर रहे हैं, माल लेज़े अगर आप distance mood से कर रहे हैं या किसी और mood से कोई भी course कर रहे हैं, तो आपका ये apart card नहीं लिया जगा तो distance इगर आप कर रहे हैं, तो आपको एक card लिया जगा जिसका नाम है DEB card, DEB card distance, card होता है distance वाले के लिए तो DEV card distance education bureau होता है उस card की मदद से आप distance में admission लेते हैं तो ले सकते हैं अगर आप regular admission लेना चाहते हैं तो आपको ABC card देना हो जो अभी मैंने आपको बता है बनाने का इस तरह आप ABC card बनाके regular admission ले सकते हैं अगर distance किसी course में admission ले तो उस समय आपको मांगा जाता DEV card distance education bureau तो DEV card बनाने का link आपको वीडियो के description box में मिल जागा मैंने आपको उसका वीडियो दे चुका हूँ आपको देख ले जागा link आपको वीडियो के description box में मिल जागा उस वीडियो की मदद से आप DEV card भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं लेकिन याद रखेंगे अगर आप DEV card बनाना चाहते है तो उससे पहले आपको ABC card बनाना जरूरी है ABC card बनने से पहले ही ABC card बनने की बाद ही आप DEV card बना सकते हैं चलिए आप मिलते हैं फिर new video में DEV card वाले video में तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सुक्रिया धन्यवाद